अचानक एक मुद्दा मीडिया की सुर्खियां बटोर रहा है। क्यों? क्योंकि ये मुद्दा एक Famous actor Mahesh Thakur का है। नमस्कार, मैं हूं shradharai और आप देख रहे हैं द चाणक्य पे जिम्मेदार कौन। हमारे भारत देश में हर मुद्दा जो अदालत में फैसलों तक पहुंचना चाहिए वो पहले पहुंच जाता है मीडिया ट्रायल के लिए, और बिना किसी सबूत या तर्क के धीरे धीरे वो एक तरफा होता चला जाता है और सबसे ज़्यादा झुकाव उस तरफ होता है जहां आम जनता की भावनाएं जुड़ी होती हैं। इसमें कोई डाउट नहीं कि इससे मीडिया को तो फ़ायदा होता है, पर दूसरे पक्ष को बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है। नुकसान ऐसे कि पहली लड़ाई तो वो अदालत में लड़ता है और दूसरी लड़ाई आम जनता में उसके खिलाफ बनी हुई सोच से। ये कहने में गुरेज नहीं है कि अदालतों पे भी इस सोच का कुछ ना कुछ प्रभाव तो पड़ता ही है। हालांकि हमारे देश की न्यायपालिका निष्पक्ष है और सबूतों के आधार पे ही निर्णय देती है, पर जब तक ये न्याय प्रक्रिया पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हो जाती है, दूसरा पक्ष निर्णय आने तक दोषी ही बना रहता है। ऐसे ही अचानक एक मुद्दा मीडिया की सुर्खियां बटोर रहा है। क्यों? क्योंकि ये मुद्दा Famous actor Mahesh Thakur का है। देश के अलग-अलग मीडिया ने इस मुद्दे को संज्ञान में लिया और एक वकील उसे कुछ मीडिया हाउसेस चंडीगढ़ का बता रहे हैं तो कुछ दूसरे मीडिया हाउसेस उसे हरियाणा का बता रहे हैं, जिसके ऊपर 5 करोड़ 40 लाख रुपए की ठगी का आरोप है। इतना ही नहीं, जब actor Mahesh Thakur ने पुलिस स्टेशन में जाके FIR दर्ज की तो मीडिया हाउसेस कुछ उसे अंबोली पुलिस स्टेशन में रजिस्ट्रेशन का दावा कर रहे हैं तो कुछ ये कह रहे हैं कि वो ओशीवारा पुलिस स्टेशन की रिपोर्ट है। जबकि मैं आपको बता दूं कि मुंबई में ये दोनों ही इलाके यानी कि Oshiwara and Amboli police station एक दूसरे से काफ़ी दूर हैं। बहरहाल मुद्दा ये है कि अभिनेता महेश ठाकुर की एक प्रॉपर्टी का विवाद चल रहा था, जिसे सुलझाने के लिए उन्होंने अगस्त 2021 में मयंक गोयल नामक वकील को अपने लिए नियुक्त किया और अब तक अपने और अपने मित्र के अकाउंट से 5 करोड़ 40 लाख रुपए फीस के रूप में दिए। मीडिया में ये भी आरोप है कि वकील मयंक गोयल ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कोर्ट रूम के पूरी प्रोसीडिंग को हर बार महेश ठाकुर को दिखाया गया और धीरे-धीरे उनसे और पैसे लेता गया, जबकि इस प्रोसीडिंग वाले वीडियो में जो जज, वकील या अन्य लोग दिख रहे थे वो असल में कोई थे ही नहीं, बल्कि सब लोग नकली थे। इसलिए उस वकील के खिलाफ धारा 420 और 406 में मुकदमा दर्ज किया गया। बस यही सत्य है इस कहानी में कि मुंबई शहर के एक पुलिस स्टेशन में actor Mahesh Thakur ने एक वकील मयंक गोयल के नाम पर FIR दर्ज करवाई।
इस केस की विवेचना और सत्यापित करने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ अदालत के पास है, पर क्योंकि ये पूरा का पूरा मामला हाई प्रोफाइल का है, इसीलिए मीडिया ट्रायल शुरू हो गया। खैर, जब मैंने actor Mahesh Thakur से संपर्क किया और उनसे जानना चाहा कि आखिर ये पूरा का पूरा मामला क्या है, तो उन्होंने कहा क्योंकि अभी सब कुछ लीगल प्रोसीडिंग में है, इसीलिए वो अभी कुछ नहीं कह सकते हैं, पर 10-15 दिन के बाद वो प्रेस कॉन्फ्रेंस ज़रूर करेंगे और पूरा का पूरा मामला सामने लेके आएंगे और कुछ लोग इससे एक्सपोज भी होंगे। इस केस की क्या हकीकत है और क्या कानूनी पहलू हैं, ये सारी चीज़ें सामने बाद में आएंगी। पर क्या मीडिया ट्रायल होना उचित है? क्या सामने वाले का किसी भी प्रकार का कोई स्टेटमेंट सामने आया? क्या आप दूसरे पक्ष को जानने में इंटरेस्टेड हैं? नहीं, क्योंकि आप उस पक्ष से किसी भी प्रकार से कनेक्टेड नहीं हैं। आप जुड़े हैं महेश ठाकुर से और उनके द्वारा किए गए किरदारों से जिन्हें आप प्यार करते हैं, इसीलिए सारा मीडिया ट्रायल आपकी भावनाओं को ध्यान में रखकर किया जाएगा। खैर, महेश ठाकुर पुलिस के पास पहले पहुंचे हैं तो स्वाभाविक है कि उनका पल्ला भारी होगा, पर उन्होंने कोई गलती नहीं की ये कहना थोड़ा जल्दबाजी होगा, क्योंकि वो कोई बच्चे नहीं हैं कि जिनसे पाँच करोड़ चालीस लाख रुपए सिर्फ एक आदमी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग दिखा के ले लिए। सत्य हमेशा पर्दे में छिपता है, पर अदालतें सत्य अन्वेषी होती हैं और उसे पर्दे से बाहर ले आती हैं। मैं एक जिम्मेदार नागरिक होने के नाते आप सभी से अनुरोध करूंगी कि आप भी किसी भी मीडिया ट्रायल का हिस्सा ना बनें, क्योंकि ये हमारी न्याय प्रक्रिया के लिए बेहद घातक है। नमस्कार।